सर्ब बात ऐसी है कि हर मनुष्य के जीवन में एक घड़ी आती है जब उसे अपनी अंतर आत्मा की आवाज सुनाई देती है सर मेरे जीवन में भी आज ऐसी ही घड़ी आई अब मैं यहाँ बैटकर सोच रहा था कि हम राजनीत में क्यों आते हैं देश के लिए आते हैं सबसे सर्वो पर ही होता है देश अभी दो दिन पहले प्लीज ब्रीफ बस दो मान्य प्रधान मंत्री और गुलाम नभी आजाद दोनों एक सत्तापक्स एक विपक्स मर अपनी भावना देश के लिए था सर्व आज मेरे जीवन में भी ऐसी घड़ी आई है वो जब रेल मंत्री थे सर उस दिन भी मेरे जीवन में ऐसी घड़ी आई था जब निर्णे करना पड़ा कि देश बढ़ा है पक्ष बढ़ा है कि खुद अपने आप बढ़े हो मेरे सर गुरुजन मेरे बाबा अब जब मुझे बेस पार्लिमेंट का आवर्ड मिला था तब ही भी मैंने ये कहा कि कि मुझे उस लायक बनाया तो आज भी जब देखते हैं कि देश की क्या परिस्टी पूरी दुनिया हिंदुस्तान की तरफ देखती है कोविट का भी जब हुआ दुनिया देख रही थी कि किस प्रकार हिंदुस्तान आगे निकलेगा बहुत अच्छी तरह सब ने मिलकर जैसे प्रदान मंत्रे ने बताया कि 130 करोड मर नेत्रत्व उनका था तो सर कहने का मकसद यही है कि जिस प्रकार से वाइलन्स हो रहा है हमारी प्रांक में जिस प्रकार से लोकतंत्र में कुछ भी हो तो मुझे यहां बैठा बैठा बड़ा अजीब लग रहा है कि मैं करूं क्या हम आते हैं उस देश चे जहां रविदना टैगोर, सुवास्चन खुदी राम और वो जो जो कवीता होती है ना के एमुन देश कोथाए पाखुजे पाबे गो तुमी शेजे होच्चे आमार जौनमो भूमी असल में हम जन्म भूमी के लिए ही है और कुछ नहीं और मुझसे यह देखा नहीं जा रहा है कि हम करें तो क्या सीमित है एक पार पार्टी देव सेट भी है मगर मुझे अब थोड़ी घुटन महसूस होती है कि हम कुछ करनी पा रहे है उधर अत्याचार तो मेरी आत्मा की आवाज आज यह कह रही है और वो स्वामी वीवेका नंज जो कहते थे Arise Awake and Stop Not Till The Goal Is Reached तो आज मुझे आत्मा यह कह रही है कि यहां बैठे बैठे यदि आप चुप चाप रहो और कुछ नहीं कह सकते हो उससे अच्छा है कि यहां से आप त्याक पत्र दो और जाके बंगाल की भूमी में इसके लिए भी इसके लिए डियू कासे साथ माने चेर और देश के लिए बंगाल के लिए हमेशा हमेशा इसके लिए एक डियू प्रॉसेस है माने चेर्मेंस आपको आप लिखित दें इसके लिए डियू प्रॉसेस है